नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में prose first chapter class twelfth UP board सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चार short question answer का अध्ययन करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवश्य करें। तो देखिए, शॉर्ट क्वेश्चन केवल चार देखेंगे और जिनके बोर्ड एग्जाम में आने के बहुत ही ज़्यादा चांसेज रहेंगे फ्रेंड्स, अच्छे से आप इन्हें प्रिपेयर कर लें। तो पहला क्वेश्चन है, what was the bulletin board, सूचना पट क्या था, how was it important और यह महत्वपूर्ण कैसे था। तो आप इसका आंसर लिखेंगे, इन those days यानी उन दिनों, द बुलेटिन बोर्ड यानी कि वह सूचना पट, वॉज फिक्स्ड लगाया जाता था, at the main crowded places, main मुख्य, क्राउडेड माने भीड़ भाड़ वाले, प्लेसेज माने स्थानों पर या इलाकों में, यानी उन दिनों सूचना पट मुख्य भीड़ भाड़ वाले स्थानों पर लगाया जाता था। And was the only medium, केवल एक ही माध्यम था, टू कन्वे द मैसेज यानी संदेश को पहुंचाने तक, and news to common mass यानी कि आम जनता तक। और अगला क्वेश्चन पूछा था कि यह महत्वपूर्ण कैसे था, तो आप आंसर लिखेंगे इट वॉज इम्पोर्टेंट, यह महत्वपूर्ण था, बिकॉज क्योंकि it was the only mode of communication between the officials and the public. It was the only mode, एक ही माध्यम था, ऑफ कम्युनिकेशन यानी बातचीत करने का, between the officials and the public यानी कि आम जनता और अधिकारियों के बीच। आप चाहें तो पहले क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अगले महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखते हैं। अगला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपकी किताब का कि what did Franz think after hearing about the last lesson, यानी आखिरी पार्ट के बारे में सुनने के बाद फ्रेंज ने क्या सोचा। तो आप आंसर लिखेंगे, पहले इसी में से बनाएंगे, after hearing about the last lesson यानी कि अंतिम पाठ के बारे में सुनने के बाद फ्रेंज थॉट, फ्रेंज ने सोचा, दैट कि ही हार्डली न्यू, वह मुश्किल से ही जानता था, हाउ टू राइट यानी कि किस प्रकार से लिखना, अर्थात वह अपनी मदरलैंड मदर टंग थी जो आ, आपकी फ्रेंच भाषा, तो वह बड़ी मुश्किल से ही उसे लिखना जानता था। He should never learn any more, अब उसे और अधिक नहीं सीखनी होगी। How sorry he was for not learning his lessons, यानी कि उसे अपने पाठों को तैयार ना करने के लिए कितना दुख था। फॉर सीकिंग बर्ड्स एग्स और going sliding on the Saar, Saar आपकी नदी है, वह कहाँ चला जाता था, यानी कि पक्षियों के अंडों की तलाश करने के लिए या फिर सार, सार नदी पर फिसलने के लिए। तो एक ही है महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो दो हो गए। और अगला तीसरा क्वेश्चन ये है आपका कि whom did M Hamel blame for the ignorance in the studies why. M Hamel ने पढ़ाई को नज़रअंदाज करने के लिए किसको आरोपित किया और क्यों। तो आप इसका आंसर लिखेंगे, firstly for the ignorance in studies, यानी सबसे पहले एम हैमल यानी कि पढ़ाई को नज़रअंदाज करने के लिए एम हैमल ब्लेम्ड, यानी एम हैमल जो अध्यापक थे उन्होंने आरोपित किया या दोषी ठहराया द स्टूडेंट्स यानी कि छात्रों को।
सबसे पहले जो एम हेमल थे उन्होंने छात्रों को ही दोषी ठहराया, बिकॉज क्योंकि दे डिलेड वे टाल देते थे द स्टडीज यानी कि अध्ययन को। देन तो फ्रेंड्स यहाँ देन ना रहे कोई दिक्कत नहीं है, देन तभी ही ब्लेम्ड देयर पेरेंट्स तब उन्होंने उनके माता पिताओं को दोषी ठहराया, हु प्रेफर्ड जो अधिक पसंद करते थे, देम माने उन छात्रों को, टू वर्क कार्य पर रखना, ऑन अ फार्म यानी कि किसी फार्म पर, और द मिल या फिर किसी कारखाने पर। And then he blamed himself too तो उन्होंने अपने आप को भी दोषी ठहराया फॉर गिविंग देम हॉलीडेज यानी उन्हें छुट्टी देने के लिए। आप चाहें तो इस क्वेश्चन को थोड़ा और बढ़ा सकते थे, आप चाहें तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इस चैप्टर का फोर्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और देख लेते हैं। तो वह है आपका बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा गया है पिछली साल और यह भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है। What did M Hamel say about the language and its importance, यानी कि एम हेमल ने भाषा और इसके महत्व के बारे में क्या कहा। तो आप आंसर लिखेंगे एम हेमल सेड, एम हेमल ने कहा दैट कि द फ्रेंच लैंग्वेज यानी कि फ्रेंच भाषा was the most beautiful language सबसे सुंदर भाषा है इन द वर्ल्ड इस संसार में, द क्लियरेस्ट सबसे साफ भाषा है, मोस्ट लॉजिकल और सबसे तर्कसंगत भाषा है। ही फर्दर सेड वह आगे कहते हैं कि that they must guard it among them कि उन्हें अपनी भाषा को अपने बीच में ही सुरक्षित अवश्य रखना चाहिए, एंड नेवर फॉरगेट इट और इसे कभी नहीं भूलना चाहिए। तो आप इन दोनों क्वेश्चंस का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अगले चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। Thanks for watching.